Hello my friends, welcome back to our channel let's make. आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ mansoon स्पेशल Kullad wali chai. चाय तो सभी को पसंद होती है और mansoon के मौसम में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इस mansoon के मौसम में आप ट्राई कीजिए Kullad wali chai. तो चलिए हम फटाफट से रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कुल्हड़ ले लिया है। ये इजीली कहीं पे भी मिल जाता है, या तो आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। अब मैं गैस के फ्लेम को ऑन कर दे रही हूँ। आपको कुल्हड़ को एकदम अच्छे से गर्म कर लेना है। अभी मैंने गैस का फ्लेम एकदम हाई पे रखा हुआ है, पर जब मैं चाय बनाऊंगी तो मैं इसका फ्लेम लो कर दूंगी। तो जब तक हमारा कुल्हड़ गर्म हो रहा है तब तक हम चाय बना लेते हैं। और अब आप गैस का फ्लेम मद्दा कर लीजिए। अब एक पतीले में मैंने 1 ग्लास पानी ले लिया है। 1 ग्लास इसमें मैं दूध डाल रही हूँ। 2 बड़ा चम्मच मैंने चाय पत्ती ली है और 5 चम्मच मैंने शक्कर ली है। अब चाय को अच्छे से पकाते रहिए जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए। और ये देखिए हमारी चाय अब अच्छे से उबल चुकी है। तो इसमें मैं 2 बड़ा चम्मच अदरक डाल रही हूँ। अदरक को मैंने अच्छे से किस लिया है और मैं इसमें 8-10 इलायची डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। आप अच्छे से चाय को उबलने दीजिए कम से कम 5 मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे। चाय को बीच बीच में ज़रूर चलाते रहिएगा वरना ये नीचे से जलने लगेगी। और ये देखिए हमारी चाय अब बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और जो हमारा कुल्हड़ है वो भी एकदम अच्छे से गर्म हो चुका है। और आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है। मैं इसे हर जगह से अच्छे से गर्म कर दे रही हूँ। अब आप इसे आराम से उठाइए और एक बाउल में रख दीजिए। अब इसके ऊपर जल्दी से गरम गरम चाय जो है वो छना दीजिए। और ये देखिए एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल जैसे हमारी जो चाय है वो बन रही है। मैं इसमें थोड़ी सी और चाय डाल रही हूँ। इसमें बहुत ज़्यादा चाय मत डालिएगा वरना इसका जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए मैं इसमें सिर्फ 2 कप चाय के हिसाब से चाय डाल रही हूँ। अच्छे से कुल्हड़ को भी ऐसे पलट दीजिए। और ये देखिए जिस तरह से मैं कुल्हड़ को कर रही हूँ उसी तरह से आपको भी कुल्हड़ को करना है। और ये देखिए हमारी जो तंदूर चाय है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब आप इसे एकदम गरम गरम सर्व कर दीजिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लाती रहती हूँ। और अगर आपको किसी भी चीज़ की रेसिपी चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thanks for watching my video.